नमस्ते विद्यार्थियों, आज हम वाक्य के प्रकार के बारे में जानेंगे। वाक्य के भेद दो आधारों पर किए गए हैं, जिसमें पहला है अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ प्रकार होते हैं। विधानवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य तथा इच्छावाचक वाक्य। विधानवाचक वाक्य की परिभाषा देखेंगे। जिस वाक्य से क्रिया के होने की स्थिति या अवस्था का पता चलता है उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, खिलाड़ी मैदान में खेल रहे हैं। इस वाक्य में मैदान स्थान का बोध करा रहे हैं तथा खेल रहे हैं, यह खेलना क्रिया है। दूसरा देखेंगे निषेधवाचक वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार है। जिस वाक्य से क्रिया के न होने का पता चलता है उसे निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, सीमा गीत नहीं गाएगी। इस वाक्य में नहीं शब्द में गीत नहीं गाने का बोध हो रहा है। तीसरा भेद देखते हैं विस्मयवाचक वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार है। जिस वाक्य में आश्चर्य, खुशी, दुख, घृणा आदि का भाव प्रकट होता है उसे विस्मयवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, अरे दीपक तुम आ गए। इस वाक्य में किसी ने दीपक को अचानक से देखा है। चौथा प्रकार देखते हैं प्रश्नवाचक वाक्य। जिस वाक्य से यह पता चले कि किसी से कोई प्रश्न पूछा जा रहा है उसे प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, तुम्हारा नाम क्या है। इस वाक्य में नाम जानने के लिए प्रश्न पूछा गया है। पांचवा भेद है संदेहवाचक वाक्य। जिस वाक्य में कार्य के होने में संदेह प्रकट हो उसे संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, शायद आज वर्षा होगी। तो इसमें जो शायद शब्द है उसमें संभावना प्रकट की जा रही है कि वर्षा हो भी सकती है और नहीं भी हो। छठा जो है वो है आज्ञावाचक वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार है। जिस वाक्य में आज्ञा, आदेश, अनुमति, प्रार्थना, निवेदन आदि का भाव प्रकट होता है उसे आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, घर जाओ और खाना लाओ। यहाँ पर घर जाओ का भी आदेश दिया जा रहा है और खाना लाओ इस बात का भी आदेश दिया जा रहा है। सातवां भेद देखेंगे, संकेतवाचक वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार है। जिस वाक्य में किसी कार्य के होने या न होने के पीछे किसी कारण या शर्त का संकेत मिलता है, उसे संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, यदि पिताजी आगरा जाएँगे तो पेठा लाएँगे। तो इस वाक्य में किसी कारण या शर्त का संकेत मिलता है। आठवां भेद देखते हैं, इच्छावाचक वाक्य। जिस वाक्य में इच्छा या कामना का भाव प्रकट होता है, उसे इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, ईश्वर तुम्हें लंबी उम्र दे। इस वाक्य में अच्छी कामना की जा रही है। अब हम वाक्य के रचना के आधार पर भेदों के बारे में बात करेंगे। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य तथा मिश्र वाक्य, जिसको मिश्रित वाक्य भी कहा जा सकता है। तो सबसे पहले सरल वाक्य की परिभाषा देखेंगे। जिस वाक्य में कर्ता एक या अनेक होते हैं किंतु क्रिया एक ही होती है, उसे सरल वाक्य कहते हैं। जैसे महेश और दिनेश पुस्तक पढ़ते हैं। इस वाक्य में भले ही कर्ता दो है, महेश और दिनेश, लेकिन उनकी क्रिया जो है वह एक ही है, पढ़ते हैं, इसलिए दोनों जो है वह एक उद्देश्य के अंतर्गत ही आएँगे। दूसरा भेद देखते हैं, संयुक्त वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार होगी। जिस वाक्य में दो स्वतंत्र या समान स्तर के उपवाक्य और, तथा, किंतु, परंतु, या, अथवा आदि समुच्चय बोधक से जुड़े होते हैं, उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, सवेरा हुआ और पक्षी चहचहाने लगे। इसमें और जो शब्द है वह समुच्चय बोधक शब्द है। समुच्चय बोधक का अर्थ है योजक शब्द जो दो उपवाक्यों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। आगे वाला देखेंगे मिश्र वाक्य, जिसकी परिभाषा इस प्रकार है। जिस वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य एवं एक आश्रित उपवाक्य की, जो, जिसकी, जैसे, जो, वह, जब, तब, ज्यों, त्यों, जैसे, वैसे, जहाँ, वहाँ, कहीं, ताकि आदि समुच्चय बोधक शब्दों से जुड़े होते हैं, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, उस अध्यापिका को बुलाइए जो लाल साड़ी पहने हैं। इस वाक्य में जो समुच्चय बोधक शब्द है, जो दो उपवाक्यों को जोड़ रहा है और इन उपवाक्यों में एक मुख्य उपवाक्य है तथा दूसरा उस पर आश्रित उपवाक्य है। तो इस प्रकार से हमने आज वाक्य के प्रकारों के बारे में जाना।